एवरीवन, स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल Shivani Study Hub में। आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि बच्चे सेमेस्टर एग्ज़ाम को लेकर काफ़ी परेशान हैं कि परीक्षाएँ कब होंगी, चाहे आप किसी भी कोर्सेज़ में हो, चाहे वो B A, B S C, B com, चाहे यूपीजी कोर्सेज़ में, फिर आपके M A, M S C, M com, banking and insurance, M B A, everything. तो बात करें किसी भी कॉलेज में हो, हर कॉलेज और यूनिवर्सिटी की हम बात करें, जो सेमेस्टर परीक्षाएँ होती हैं वो आगे पीछे ही करके किसी भी यूनिवर्सिटी में हो आप हो तो होती हैं, किसी भी कोर्सेज़ में हो, किसी भी सेमेस्टर में हो, चाहे first, third and fifth semester. तो बात करें जिस भी कॉलेज में आप पढ़ते हो या सभी सेमेस्टर के पेपर को लेकर आपको अपडेट दिया जाता है। और इसके पहले भी मैंने बहुत सारे अपडेट्स आपको चैनल के आ, मतलब वीडियो के माध्यम से आपको प्रोवाइड किया है कि आपके जो एग्ज़ाम होंगे वो नवंबर या दिसंबर में होंगे। ये तो फाइनल था कि दिसंबर के फर्स्ट वीक में, और उसके पहले आपके दस दिन पहले टाइम टेबल भी जारी कर दी जाएगी, परीक्षा फॉर्म वगैरह भी फिल कर दिया जाएगा। तो बात करें यहाँ पर अलग-अलग कॉलेज यूनिवर्सिटी के ओर से भी जो परीक्षा फॉर्म है, एग्जामिनेशन फॉर्म है, उसको भी भराने के, के अकॉर्डिंग नोटिस जो है जारी कर दिया गया है बहुत सारी यूनिवर्सिटी में। तो बात करें यहाँ पर आपका सत्रह नवंबर से आपका पेपर जो है परीक्षा, आप चाहे किसी भी कोर्सेज़ में हो, यूजी पीजी कोर्सेज़, कोई भी सेमेस्टर हो आपका, चाहे वो फर्स्ट सेमेस्टर हो, थर्ड या फिफ्थ सेमेस्टर है, ठीक है, चाहे भी, ठीक है, किसी भी यूनिवर्सिटी कॉलेज में हो, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसको लेकर काफ़ी एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ जारी की गई है, बड़ी अपडेट है कि यहाँ पर अगर आप किसी भी कॉलेज यूनिवर्सिटी हो तो डिफरेंसेस दस दिन पहले, पाँच दिन पहले आपके कॉलेज यूनिवर्सिटी के एक सेमेस्टर एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो नवंबर और दिसंबर में आपके जो है पेपर करवाने जाने की तैयारी हो रही है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो एक नोटिस जारी की गई है, इस नोटिस को पढ़ लेते हैं। सी सी एस यू विषम सेमेस्टर और बैक के परीक्षा फॉर्म छब्बीस से भरे जाएँगे। यहाँ पर बात करें चौधरी, आप किसी भी कॉलेज यूनिवर्सिटी से हो तो यहाँ पर पाँच दिन पहले, छः दिन पहले आपके जो है एग्ज़ाम कराने की बिल्कुल वो तैयारी कराई जा रही है। यहाँ पर चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय अगर हम विषम सेमेस्टर और बैक परीक्षा फॉर्म की बात करें तो छब्बीस अक्टूबर से भरवाना शुरू करेगा और परीक्षा फॉर्म भरने की जो समय टाइम पीरियड जो होगा वो दस दिन रहेगी और तभी जो है विश्वविद्यालय परीक्षा कार्यक्रम जारी कर देगा। यहाँ पर सी सी एस यू ने सितंबर में परीक्षा कार्यक्रम घोषित किया था। इसके अनुसार सत्रह नवंबर से परीक्षा शुरू होनी थी। विश्वविद्यालय ने दस नवंबर तक विश्वविद्यालय परिसर और जो भी एफिलिएटेड कॉलेज में प्रैक्टिकल करवाकर अंक विश्वविद्यालय पोर्टल पर अपलोड करने के आदेश दिए थे। मतलब जो बच्चे भी, जो भी सेमेस्टर है उनका जो भी असाइनमेंट है, जो भी प्रोजेक्ट है और जो भी नंबर वगैरह चढ़ा के वो वेबसाइट पर क्या है अपलोड कराने के लिए नोटिस जारी कर दी गई थी पहले ही। महाविद्यालय संघ विद्यार्थियों ने सत्रह नवंबर से परीक्षा कराने का विरोध किया। उन्होंने तर्क दिया कि नब्बे दिन की पढ़ाई करके बिना परीक्षा कराना गलत है।
कि मतलब अगर हमने नब्बे दिन की बिना पढ़ाई हो तो वैसे तो हमारा कुछ तैयार नहीं होगा, तो यहाँ पर कुछ लेकर उसको नोटिस जारी की गई थी। इसके बाद परीक्षा नियंत्रण ने सत्रह नवंबर से परीक्षा कराने का कार्यक्रम जो अगले आदेश तक क्या है उसको पोस्टपोन कर दिया है, निरस्त कर दिया गया है। विश्वविद्यालय ने परीक्षा अक्टूबर में विषम सेमेस्टर और बैक परीक्षा के परीक्षा फॉर्म जो है वो फैसला किया है। यहाँ पर अगर हम यहाँ पर बात करें तो सहायक कुल सचिव सत्यप्रकाश ने बताया कि यहाँ पर बहुत सारी siddharthuniversity वगैरह हो गई तो वहाँ पर आपके एग्जामिनेशन फॉर्म वगैरह फुल हो रहे हैं और नवंबर दिसंबर में ही आपके पेपर कराने के बिल्कुल चांसेस और होंगे भी। ठीक है, कुछ समय के बाद परीक्षा कार्यक्रम शुरू हो जो दिसंबर से शुरू हो सकती हैं। लिखित परीक्षा से पहले कराए जाएंगे प्रैक्टिकल। ठीक है, आपका जो रिटर्न पहले रिटर्न जो एग्ज़ाम है उसके पहले आपके प्रैक्टिकल भी कराए जाएंगे। कॉलेज में किसी न किसी वजह से प्रैक्टिकल नहीं होते हैं, इससे प्रैक्टिकल के अंक पोर्टल पर क्या है अपलोड नहीं होते हैं, इसके कारण विश्वविद्यालय ने रिजल्ट जारी नहीं कर पाता। तो इस बार एक और एक नया पैटर्न आया है कि सबसे पहले आपका प्रैक्टिकल हो जाएगा, मतलब रिटर्न परीक्षा से पहले आपका जो है प्रैक्टिकल करा दिया जाए, क्योंकि भाई रिटर्न हो जाता है तो फिर प्रैक्टिकल नहीं हो पाता है, तो उस वजह से इशू आती है, प्रॉब्लम हो जाती है रिजल्ट में। तो सबसे पहले यहाँ पर आपका रिटर्न एग्ज़ाम, उसके बाद आपका प्रैक्टिकल फिर उसके पहले ही करा दिया जाएगा। तो ठीक है, तो ये एक और कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में भी आप पूछ सकते हो मुझसे। टेलीग्राम लिंक से ज़रूर ज्वाइन हो जाना। सेमेस्टर एग्ज़ाम के लिए कोई भी तैयारी करनी है तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं किसी भी कोर्सेज़ के लिए, B A, B S C, B com, M A, M S C, M com, कोई भी कोर्सेज है। Okay, thank you.